हेलो गाइज वाट्स आप आज हमारे पास यह पार लाइट 16 LED पार लाइट आया है यह नमाई है किसी दुकान दार का है तो यह जब हम इसको उन्होंने चला के देखा तो यह नहीं हो यह एक और इसको हम चला के देख लेते हैं हें 220 वल्त में इसको कनेक्ट कर देढ़ें तो देख सकते हो आप अगे अबबर सुना आओ आपको वाज तो इसका जो पेल एहों रोटेट हो रहा है लेकिन इसका LED नहीं चल रहा है, इसके बटन को भी प्रेस करके देख लेते हैं, कुछ नी हो रहा है, only fan इसका rotate हो रहा है, चलिए इसको हम उपन करके देखते हैं, मैंने socket को निकाल लिया है, इसको फोल लेते हैं, बटन से, यह खुल चुका है, तो यह देख सकते हैं, यह हमारे अंदर के सारे parts है, यह हमारा LED का पैनल है, इसके यह connections है, इसके अंदर जा रहा है, यह जो बटन्स भी हैं, इसके यहां ही पर लगे हुए, और यह इसका power supply section है, तो देख सकते हो दूस्तों, अभी जैसी मैंने खुला है, इसका यह जाँ यह तार रहा है, यह थार नहीं लगाता है, यह दिक्कत हो सकता है, भाक। आप अगर आप देखना चाहते हमें, यह कि अंदर किस तरह से चीजें की लगे हुए है, तो आप देख सकते हो, यहां से हमारे एक दो तीन चार पांच वायर गया है वाइट ग्रीन ब्ल्यू रैड एंड येलो तो इसको हम यह भी एक और खोल के दिखाते हैं आपको आपको देख सकते हो यह SMD LED है को नजदीक से दिखाते हूं मैं इसमें जो LED 16 LED लगे हुए यहां पर देख सकते हैं यह हमारे पीन से किस किस के लिए यह हमारा रैड है एक ग्रीन के लिए यहलो वाला रैड के लिए और ब्लू वाला ब्लू के लिए और वाइट और ग्रीन यह पॉजिटिव होल्ट है यह जो पॉइंट्स है यह सभी में कॉमन दिया हुआ है यानि कि यह जो यह दोनों पिन्स है सभी एलेट के पॉज्टिव साथ कनेक्टेड और यह जो तीनों वाइर से सभी एलेड के कॉमन किये हुए रैड ग्रीन और ब्लू और यह तीनों इस वाले कंट्रोलर के अंदर रहा है यह मार're main controller वाला पार्ट है तो जो हमारा वी फैन चल रहा था इस वजह से चल रहा था क्योंकि इसका श्प्लाइब स्प्लाइब सब्सक्न हो कि प्लस यह इसके अंदर जा रहा है यह एक भार मिसका बोल्टे चेक करके देख से कि इसके जुकांट्रोलर में जाते हैं इंदोनों पायंट्स प्टा अगिश्ते हैं उन द्धिध एक करते हैं मैं सुकल लगा रहा हूं तो दो फैन रोटेट होना सुरूक हो गया हुसक्ट एक यह हैर्स इसको डची तो यह प्रोप्स कंल Muz । मुख लगा के देखनाई यहां पर 33 दो कर जाना था इधाइन है इसका लिखेंगे 10 वह वड कि लोट इसको चैक करते है यह 9.9 को रहा है शोखेर यह इसोफ चही है शुबereye सकंसे आध्या ससदmek खांच है तो एक वर इस केबल को लगा करे फिर ओन करके देखते हैं ये केबल लगा दिया और रभी लगाने पर यहां पर कुछ चल नी रहा यहां पीछे से इसके लाइट आने लग गया है जेख सकते हो अलग लग इसके जो होते हैं ब्राइटनेस और जो कलर पैटरंस चलने लग गए यह प्रोब्लम तो यही था तो लेकिन अगर हम इसको खोले हैं तो इसके हम और भी डिटेल्स देखते हैं सब्सक्राले सफ तरह से लगे हो हैं इसको एक और हम स्कंट्रोलर के पार्ट को निकाल के क्टेट निकाल के देखते हैं कि यह किस तरह से वह आप रहे हुआ है मॉस्ट लगे हुआ है 30N06 यह तीन मॉस्ट लगे हुए तीनों कलर के लिए रड करीन और ब्लू यहां लिखा भी आर जी अन्ड यहां पर एक और लगा होना चाहिए था और यहां पर कनेक्ट नहीं किया हुआ डबलू यह मारा चालोग पुश बटन सा और यह जो है मैक्स 480 मैक्स फॉरइट फाइब नमबर इसका यह वाला इसी का एक वाले डेटा स्टिट का सर्च करके देखते हैं यह गूगल करके देखता है आई आए अ आए यह एक आई सी जो है यह हमारे इस वाले पॉट में लगा था यह जो हमारा DMX लिखा हुआ था यहां पर DMX इन एंड आउट तो यह इसके साथ हमारा कम्यूनिकेट कर रहा है इसके माइक्रोट्रोलर रहे है मेरे को कुछ देखा से लग रहे है क्योंकि यह इस तरह के क्न मैक्रोट्रोलर एच्टिएम एट करके कुछ आता है तो एक बार हम स्टिएम एट सर्ज करते हैं कि यह मी कितने पिन काउंट से पहले उसको देता है हुआ है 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 OH 20-андम का यह आईसी प्रज़ रते हैं जो सा माइक्रों ड्रॉल राता है है से क्या क्योंकि मैंने देखा हुआ स्टीए एंट ये एस्टी एम एट एस देख सकते हो 003F3 यह तो देखते हैं कितने पिन है 12345678910 इसमें टैन पिन तो यह कोई गरांटी नहीं कि यह हो सकता है इसमें कोई और भी हो सकता है लेकिन जैस्ट मैंने एस्टिमेट लगाये तो वहम इसको असेम्बल्ड कर देते हैं तो भाला लाला लाला झाल झाल